नमस्कार साथियों, मैं आपके साथ आपका दोस्त MAHI SIR। दोस्तों, आपका मेरे इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत। अभी तक आपने अब मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर दोस्तों आप एयरफोर्स, एलडीसी, पटवार, आरपीएससी, एसएससी, आरएसएसबी, रीट, सीटेट किसी भी एग्ज़ाम की अगर तैयारी कर रहे हैं, आपके सिलेबस में टेंस या एक टॉपिक मिलता है आपको इम्प्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेज, या एक टॉपिक मिलता है सीक्वेंसेज ऑफ tenses, तो उन सभी टॉपिक का ये एक कॉमन वीडियो है। और इस सेशन में हम सिर्फ और सिर्फ आपके futureTense के जो भी रूल्स, नियम, कायदे हैं, सिर्फ futureTense की फ्यूचर पूरा और फ्यूचर पूरे के जो भी है पार्ट्स, उनका हम इसमें, अ, रिवीजन करेंगे और उसको पूरा पढ़ेंगे दोस्तों। तो दोस्तों पहले आप सब्सक्राइब कीजिए और फिर हम पढ़ेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आपने मेरे इससे जो पहले सेशन आए हैं वो भी आपने देखे होंगे। तो दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ को हम ट्रिक के साथ सब चीज़ को एक एक करके हम पढ़ेंगे ताकि हमारा कंसेप्ट क्लियर होता जाएगा, एक भी मिस्टेक पेपर में नहीं होने की संभावना होगी दोस्तों। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप ज़रूर देखेंगे, उसको एंड तक देखेंगे तो आपको बड़ा फ़ायदा होगा दोस्तों। इस सेशन में दोस्तों हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ आपके futureTense की। और फ्यूचर के अंदर देखिए दोस्तों हम बात कर रहे हैं Future Simple, Future Continuous और फ्यूचर Perfect, यानी कि फ्यूचर के तीनों टेंस के बात हम इसी सेशन में करने वाले हैं। तो ध्यान से समझिएगा, फ्यूचर में से अगर कहीं भी सवाल आएगा तो इस वीडियो को याद करने के बाद, इस वीडियो को देखने के बाद जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलेगा वो आपका एकदम करेक्ट होगा दोस्तों, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो फर्स्ट है Future Simple, second Future Continuous और थर्ड है आपका फ्यूचर Perfect। अब हम सबसे पहले दोस्तों लेते हैं Future Simple। तो देखिए दोस्तों बिल्कुल सिंपल है, कोई हेडेक नहीं। Future Simple जैसे ही आपके माइंड में आता है दोस्तों, तो सबसे पहले हम विल या शैल के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे। आई और we subject है तो आपका शैल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अगर आई और वी को छोड़ करके कोई भी दूसरा सब्जेक्ट है तो आपको will plus verb की फर्स्ट फॉर्म लिखना है। यानी कि आई और वी के साथ शैल आएगा और बाकी सब के साथ विल आएगा। और Future Simple के हिंदी वाक्यों के अंत में दोस्तों गा, गी और गे आएगा। इसके बाद दोस्त, दोस्तों अगर मैं पैसिव वॉइस की बात करूं तो अगर Future Simple का पैसिव वॉइस बनाएंगे तो विल या शैल के बाद बी और बी के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगा। समझ गए दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया। इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि Future Simple अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो किस हिसाब से आएगा। तो Future Simple का जो क्वेश्चन एग्जाम में आएगा उसमें आपको एडवर्बियल्स दी होगी इस टेंस की, जिससे पता चलेगा कि ये Future Simple का वाक्य है। और वो एडवर्बियल्स कौन-कौन सी वो देखिएगा। सबसे पहले आपको याद रखना टुमारो, आने वाला कल, नेक्स्ट प्लस टाइम, यानी कि नेक्स्ट प्लस टाइम, फिर कमिंग प्लस टाइम यानी कि आने वाला टाइम, फिर इन प्लस फ्यूचर टाइम। अगर इन के बाद पास्ट टाइम है तो पास्ट सिंपल, इन के बाद फ्यूचर टाइम है तो Future Simple. समझ गए दोस्तों? तो ये एडवर्बियल्स याद कर लेना, एक बार फिर से सुन लेना। Tomorrow, next plus time, coming plus time और इन प्लस फ्यूचर टाइम। समझ गए दोस्तों? इसके बाद दोस्तों हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन को, जो क्वेश्चन बहुत important, Ram space there next Monday. यहाँ आपको मिला दोस्तों नेक्स्ट मंडे और नेक्स्ट प्लस ये टाइम है तो Future Simple होगा आपका। तो यहाँ देखिए ये वर्ब की सेकंड फॉर्म पास्ट सिंपल ये है, उसके बाद कभी I N G नहीं आता और सेल गो। अब यहाँ दिक्कत ये आती है कि will go सही होगा या सेल गो सही होगा। तो आई और वी अगर यहाँ सब्जेक्ट है तो होगा आपका सेल गो, आई और we subject नहीं है कोई दूसरा तो यहाँ होगा will go. समझ गए दोस्तों? जब भी आप कंपटीशन एग्जाम में आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं दोस्तों तो सबसे पहले आप कौन सा ऑप्शन गलत है उसको टिक करने की कोशिश करें। भाई पहले आप चार ऑप्शन में से गलत वालों को ढूंढें तो सही वाला अपने आप बच जाएगा। ये तरीका सबसे बेस्ट रहता तब, ताकि आपको छोटे छोटा सरल से सरल सवाल गलत नहीं होगा, हार्ड से हार्ड भी गलत नहीं होगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों इसके आगे हम चलते हैं और आगे मैं आपको ले चलता हूँ नोट। ये इसका नोट है दोस्तों, नोट ये है कि अगर वाक्य के दो हिस्से हैं, सबसे महत्वपूर्ण नोट है दोस्तों, अगर आपको कोई भी सेंटेंस दिया हुआ है उस सेंटेंस में देखिए अगर आपके वाक्य के दो हिस्से हैं और एक हिस्से में futureTense हो तो दूसरे हिस्से में फिक्स है प्रेजेंट आएगा। यानी कि प्रेजेंट और फ्यूचर, फ्यूचर के साथ कभी पास्ट नहीं आ सकता। तो एक हिस्से में अगर futureTense आया हो तो दूसरे हिस्से में Present Tense ही आएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस है दोस्तों। अब सेकंड पॉइंट वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर इंग्लिश के सेंटेंस में when, while, till, until, if, unless, in case, as soon as, as long as आदि के तुरंत बाद कभी भी futureTense नहीं आएगा। नहीं, ये वर्ड जहां भी इंग्लिश के वाक्य में आएंगे तो इनके जस्ट बाद में कभी भी, इनके जस्ट बाद में कभी भी futureTense नहीं मिलेगा आपको, जस्ट बाद वाले क्लॉज में। समझ गए दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब हम आगे बढ़ते हैं एग्जाम्पल की ओर। यहाँ देखो ये इफ से शुरू हो रहा है, इफ के बाद जस्ट बाद देखो यहाँ प्रेजेंट ना कर कौन सा आया, सॉरी पास्ट फ्यूचर ना आकर कौन सा आया, प्रेजेंट आया। यानी इनके बाद जो मैंने वर्ड्स अभी बताए थे when, while, इनके बाद कभी futureTense नहीं आया, जस्ट बाद में। तो इफ के जस्ट बाद यहाँ देखो प्रेजेंट आया, तो अगले क्लॉज में आया फ्यूचर। ये एक कंडीशनल सेंटेंस है जो मैं आपको अगले सेशन में कंडीशनल सेंटेंस के बारे में बताऊंगा। ये तो सिर्फ मैं आपको सिद्ध करने के लिए बता रहा हूँ कि भाई इन शब्दों के जस्ट बाद में, when while के जस्ट बाद में कभी भी futureTense ना आकर के दूसरा टेंस आता है, और अगर एक क्लॉज में फ्यूचर हो तो दूसरे में फिक्स है प्रेजेंट आएगा। तो इन दोनों का मैंने आपको एक ही एग्जांपल से बताया कि एक जैसे ही प्रेजेंट आया तो उसमें अपना फ्यूचर आ गया, और दूसरा इसके जस्ट बाद में देखिए यहाँ पे जस्ट बाद में प्रेजेंट आया, ना कि फ्यूचर आया। समझ गए दोस्तों। अब एक क्वेश्चन देखिए, Space you space me my notes tomorrow. अब इसमें टुमारो आ गया तो टेंस हो गया Future Simple, ठीक। फिर एक क्वेश्चन मार्क, इसका मतलब ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। अब देखो शुरुआत में यू के साथ विल आएगा, विल सब में पड़ा है। अब ऑप्शन गलत कैसे करें, तो विल के पहले कभी नॉट नहीं आता, तो इसमें देखो विल के पहले नॉट है तो ये ऑप्शन गलत। दूसरी बात देखिए, ये पैसिव का सवाल नहीं है तो इसमें third form will third form नहीं आएगा, तो ये एक्टिव वॉइस का वाक्य है तो सीधा होगा सी ऑप्शन। अगर पैसिव वॉइस का ऑप्शन सही होता तो आपका will be given सही था ए ऑप्शन, लेकिन पैसिव वॉइस नहीं है। Will you not me my notes tomorrow, क्या आप मेरे नोट्स मुझे कल नहीं दोगे? समझ गए दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और क्वेश्चन है she space my place next week. Next week आने वाला समय, ये भी आपका Future Simple, तो Future Simple है। देखिए अब, अब इसमें हो सकता है आपके कभी-कभी ऐसा हो कि अभी तो इस, इस ऑप्शन के हिसाब से देखें तो will be, बी के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ये गलत। ये Future Simple है तो विजिटेड नहीं आएगा, और एव के बाद I N G नहीं आता, तो सही क्या बचा, विजिट्स। तो दोस्तों बताता हूँ, नेक्स्ट प्लस टाइम होता तो आपका Present Simple भी सही, Present Continuous भी सही और Future Simple भी सही। अब अगर तीनों टेंस साथ में दिए हुए हैं, फ्यूचर टाइम है, तो आपका Future Simple सही होगा, लेकिन दोस्तों तीनों साथ में नहीं है तो आपका जो ऑप्शन है Present Simple का तो Present Simple सही, Present Continuous तो Present Continuous सही, और Future Simple है तो Future Simple सही। तो इसमें देखो प्रेजेंट फ्यूचर का ऑप्शन जो दिए थे वो गलत थे, तो सही बचा आपका Present Simple दोस्तों। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वो है I shall give you all the information when I space you. मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन दूँगा जब आप मेरे से मिलोगे। अब देखिए व्हेन के जस्ट बाद में कभी मैंने कहा फ्यूचर नहीं आएगा, बड़ी दिक्कत की बात है। मैंने कहा व्हेन और वाइल से जब सेंटेंस कनेक्ट होता है तो कभी भी, कभी भी Future Simple नहीं आता। समझ गया? तो Future Simple वाला ऑप्शन तो सीधा सीधा गलत हो गया। दूसरी बात, इसमें सेल की फ्यूचर आ गया है तो एक तरफ अगर एक क्लोज में अगर futureTense आ जाता है तो दूसरे क्लोज में Present Tense आएगा। अब ये प्रेजेंट परफेक्ट तो आएगा नहीं, पास्ट सिंपल तो आएगा नहीं, अब इससे सही होगा सिर्फ मीट। समझ गए दोस्तों क्यों सही हुआ, इसका मैंने नोट सेकंड बताया। जब वे-, व्हेन से, वाइल से, अनटिल, अनलेस से जुड़े होते हैं तो जस्ट बाद में futureTense नहीं आता, उससे पहले अगर फ्यूचर हो तो बाद में Present Simple आता है। समझ गए, Future Simple था तो Present Simple भर दिया मैंने। समझ गए दोस्तों। आगे बढ़ते हैं।
ये था आपका Future Simple. अभी तक हमने Future Simple की बात की, अब आपका नेक्स्ट टेंस है वो है आपका future continuous tense. Future continuous tense में क्या है वो ध्यान से समझिए। जैसे ही आपके माइंड में दोस्तों Future Continuous का आता है तो आपको याद आना चाहिए विल या शैल के बाद बी और बी के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G. Hindi वाक्यों के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा होऊँगा, रही होंगी। समझ गए दोस्तों। अब दोस्तों इसका कभी पैसिव वॉइस नहीं बनता है। मैं जब पैसिव वॉइस का टॉपिक आपको समझाऊँगा तो मैं आपको पूरा टेंस के बारे में एक बार फिर से आपको रिवीजन कराऊँगा और आपको वहाँ पे समझ में आएगा कि पैसिव वॉइस में किसका टेंस, किस टेंस का पैसिव बनता है और किसका नहीं बनता है। तो देखिए दोस्तों इस टेंस की एडवर्बियल्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम एडवर्बियल्स कौन कौन सी हैं, तो देखो एट दिस टाइम या एट दिस मोमेंट के बाद अगर आपको फ्यूचर का टाइम मिलता है, यानी कि ये भी एट, खाली एट दिस टाइम या एट दिस मोमेंट मिले तो Present Continuous होता है। लेकिन अगर at this time at this moment के बाद फ्यूचर टाइम मिले तो आपका Future Continuous Tense होगा। और अगर आपको टुमारो एट सिक्स पी एम वगैरह ऐसा कोई टाइम मिले तो भी आपका Future Continuous Tense होगा दोस्तों। हालाँकि इसका क्वेश्चन बहुत कम पूछा जाता है, फिर भी जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। एग्जाम्पल देखिएगा, I space you at this time. इसमें देखो एट दिस, खाली एट दिस टाइम होता तो Present Continuous, खाली टुमारो होता तो Future Simple, दोनों साथ में तो आएगा Future Continuous। अब ये will not teach, ये पर Future Simple गलत, बी के बाद थर्ड फॉर्म आनी चाहिए, यहाँ से होगा will be teaching और है थर्ड फॉर्म गलत। समझ गए दोस्तों, आपका सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। समझ गए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ बिल्कुल समझ में आ रही है। तो दोस्तों इससे पहले मैंने जो सेशन दिए हैं वो आपके डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है पहले वाले वीडियोस का सभी का, ताकि आप सभी टेंस पढ़ लें। टेंस के बाद आगे जो भी आप grammar पढ़ेंगे दोस्तों तो आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा दोस्तों। आगे हम दोस्तों ले चलता हूं मैं आपको फ्यूचर परफेक्ट की तरफ। और Future Perfect Tense जो भी आपके एग्जाम के यूज से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें दो एडवर्बियल्स रहती है सिर्फ और दो में से सवाल पूछा जाता है। जैसे Future Perfect आपके माइंड में आता है आपको ध्यान रहना चाहिए विल या सेल के बाद हैव, हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसका अगर पैसिव बनाएँगे तो will cell का will cell, have का have been हो जाएगा, थर्ड फॉर्म का वापस थर्ड फॉर्म आएगा दोस्तों। अब हम इस टेंस के जो हिंदी वाक्य होते हैं उसके अंत में या होगा, ये होगी या ये होंगे, इसके अलावा चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे शब्द आते हैं दोस्तों। अब मैं आपको बताता हूँ इसके एडवर्बियल्स कौन कौन से हैं। तो देखिए इस टेंस के एडवर्बियल्स सिर्फ दो है। अगर आपको सेंटेंस में कहीं पर भी बाई प्लस टाइम, अब यहाँ पे बाई का मतलब होता है दोस्तों तक, जैसे बाई संडे तो संडे तक, बाई 2020 2020 तक। और एक आपको मिलता है बाई द एंड ऑफ, एक तो बाई प्लस टाइम और एक बाई द एंड ऑफ. समझ गए दोस्तों? तो ये दोनों आपको याद करने बहुत ज़रूरी है, बहुत सिंपल है दोस्तों, ये आपका फ्यूचर परफेक्ट के लिए है। इसके बाद दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं, इसका एग्जाम्पल लेते हैं। We space our course by the end of August. यहाँ देखिए अगस्त के एंड ऑफ की बात, तो यहाँ देखो by the end of future perfect होगा, फिक्स है। तो यहाँ देखो विल बी कंप्लीटेड, ये पैसिव इसका ऑप्शन, विल हैव कंप्लीटेड ये सही है, will complete future simple, have completed present perfect, तो सही होगा आपका विल हैव कंप्लीटेड दोस्तों। आगे बढ़ता हूँ, आगे आपका क्वेश्चन है दोस्तों, वो है आपका space you space government employee by next year. Sentence की दोस्तों हिंदी करना सीख जाओ, रूल्स याद है या नहीं है फिर भी आपका क्वेश्चन सही होगा क्योंकि आप सही सटीक बिठा सकते हैं जब आपको हिंदी आती है। अब space you space government employee by next year यहाँ क्वेश्चन मार्क है तो शुरुआत में हेल्प आनी चाहिए। अब इसमें next plus time by next year है, बाई प्लस टाइम, देखो बाई नेक्स्ट ईयर है दोस्तों तो होगा आपका फ्यूचर परफेक्ट, और फ्यूचर परफेक्ट है दोस्तों तो ये आर फ्यूचर परफेक्ट नहीं आता, फ्यूचर परफेक्ट है। अब मेरी बात को समझिए, यहाँ पे विल हैव बिकम स्पेस, सॉरी ये ऑप्शन यहाँ पे बिकम्ड है, विल हैव नॉट या बिकम, यहाँ पीछे डी था जो मैंने लिखा नहीं, समझिए दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे फ्यूचर सिंपल तो गलत होगा यहाँ पे क्योंकि बाई प्लस टाइम है और यहाँ पे Present Continuous भी गलत होगा। अब पीछे बचे दो ऑप्शन, एक में नॉट है लेकिन यहाँ पीछे डी है, तो बिकम की थर्ड फॉर्म बिकम होती है लेकिन बिकम्ड नहीं होती है, इसीलिए यहाँ पे ये ऑप्शन गलत होगा, सही ऑप्शन होगा विल हैव बिकम। तो will you have become government employee by next year. समझ गए दोस्तों, आप अगले साल तक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो बन चुके होंगे। मैं आपसे भी कह रहा हूँ, आप भी बनोगे दोस्तों। आपके जो चेहरे पे मुस्कान है, आपके पढ़ने की जो ललक है, जिज्ञासा है, वो सब आपको कामयाबी देने में जुटी हुई है दोस्तों। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको पूरा सेशन अच्छा लगा, समझ में आया। इससे पहले जितने भी मेरे वीडियोज़ है वो सब आप शेयर करें, देखें। तो दोस्तों आप उस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और अभी तक अगर मेरे इस चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें और घंटी को भी आप प्रेस करें दोस्तों। Thank you so much. बस जुड़े रहें मेरे से, अधिक से अधिक लोगों तक इसको पहुंचाएं ताकि वीडियो पहुंच सके और बच्चे अधिक से अधिक टेंस को अपने मारवाड़ी या राजस्थानी भाषा में सीख सके। Thank you so much.